मैंने एक मॉड्यूल में आपको बताया था कि कितना हम हमारे पास लकड़ी कितनी उगती है। अगर आप सिर्फ फॉरेस्ट को छोड़ दें, उनको काटे नहीं ज़्यादा, तो उनको छोड़ते रहें, पूरा मैच्योर होने दें, तो इतनी सारी एनर्जी लकड़ी के तौर पे इस्तेमाल मिल जाती है। जितनी ग्रोथ होती है ना, सब उसकी ग्रोथ को कैलकुलेट करें, जैसे हमने एक मॉड्यूल में की थी, तो इतनी सारी लकड़ी है कि वो काफ़ी है एनर्जी के लिए हमारे जितने भी ज़रूरियात हैं। लेकिन वो ज़रूरियात, हमारी कुछ ज़रूरियात ऐसी हैं जो कि सिर्फ लकड़ी से पूरी नहीं होती है ना। लकड़ी से फिर कुछ बनाएं अगर, तो शायद उससे मतलब गैसोलीन बनाएं, डीजल बनाएं या कोई और चीज़ बनाएं, तो उससे बनाने से फिर शायद वो आ, मतलब गाड़ी आसानी से, लकड़ी से भी गाड़ी चला सकते हैं, कोई इतना मसला नहीं है। लेकिन लकड़ी से गाड़ी चलाने वाला फिर वो बेगम से कहना पड़ेगा कि भाई आप जो है वो लकड़ी फीड करते रहें और वो फिर गाड़ी चलती रहे, या बेगम चला रही हैं तो हस्बैंड फीड करते रहें, गाड़ी चलती रहेगी। तो उस तरह से गाड़ी चलती नहीं हमारी, हमें गैसोलीन चाहिए, है ना। और बाकी बाकी सारी काफ़ी चीज़ों के लिए ऐसी ऐसे फ्यूल की ज़रूरत होती है कि जो कि यूज़फुल हो। तो वो कन्वर्जन कैसे करते हैं, तो ये मॉड्यूल उस पर है कि conversion of biomass into useful fuel, जिसे हम अल्कोहल या Gasohol कहते हैं। अब ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान में मैं अल्कोहल की बात कर रहा हूँ, लेकिन ये वो अल्कोहल है जिसको पी नहीं सकते। ये अगर वो पी लेंगे इस अल्कोहल को, तो आपने कभी सुना होगा ऐसे किस्से के लोगों ने कच्चा अल्कोहल बनाया था और पी लिया और वो मर गए। वो मेथनॉल वगैरह की बात कर रहा हूँ जो इससे बनता है, जिसे सिर्फ गैसोलीन बना सकते हैं, उसको पीना पिलाने वाली बात इसमें नहीं होती। तो ये आ, ये जो Gasohol जिसकी हम बात करते हैं ना, ई टेन, अभी मैं बताऊंगा कि Gasohol बनता कैसे, कि अल्कोहल इससे बनता कैसे, लकड़ी से या किसी और जी और भी चीज़ें जो Biomass है उससे। तो उसमें वो बना लेने के बाद अगर उसमें थोड़ा सा ज़्यादा नहीं डाल सकते, एक तो ये जो मेथनॉल बनता है ना, जो जिसमें इसमें डालते हैं, ये बहुत ही करोसिव होता है। तो अगर सिर्फ मेथनॉल से गाड़ी चलाएंगे ना, तो मेथनॉल वो जितनी ट्यूबें व्यूबें सब ख़राब हो जाएंगी। तो इस वजह से थोड़ा बहुत मिकदार आम गैसोलीन, आम पेट्रोल में मिला के चलाते हैं। तो दस फ़ीसद यहाँ भी पाकिस्तान में भी जो ई टेन वगैरह टाइप का, आप कभी जाएँ वहाँ पेट्रोल पंप में देखें, उस पर लिखा होता है ई फाइव या ई टेन, इसका मतलब थोड़ा बहुत अल्कोहल उसमें उन्होंने डाला है। उसका मकसद सिर्फ ये है कि जो पेट्रोल से जितना इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम होते हैं ना, उनको थोड़ा सा दस फ़ीसद कम कर दिया जाए। तो ये क्योंकि ये वही है कहानी ना, ये मेथनॉल की कि जब ये जलेगा तो दोबारा इस्तेमाल कर लेंगे दरख्त वगैरह और वो फिर रिसाइकिल होता रहेगा। तो कम से कम टेन परसेंट जो है पोल्यूशन उससे कम हो जाता है। क, क, कुछ जगहों पे जैसे मैं आपको आगे जाके बताऊंगा कि शायद थोड़ा सा ज़्यादा हो, दस फीसद के बजाय बीस पच्चीस फीसद तक के कर देते हैं। लेकिन ये जो कहानी है ये काफ़ी पहले की कहानी है। उन्नीस सौ आठ में जो टी मॉडल फोर्ड निकली थी ना, उन्होंने कहा था इसको हम मेथनॉल से ही चलाएंगे ज़्यादातर। तो मेथनॉल से पूरी तरह से नहीं चल सकी, लेकिन उसको मिला के फिर वो Gasohol से ही उन्होंने चलाना शुरू कर दी थी। उसकी वजह इकोनॉमिक थी, उसकी वजह कोई एनवायरमेंटल कॉन्शियस नहीं थी। उन्नीस सौ आठ में एनवायरमेंटली कोई सोचता नहीं था। वो ये कहते थे कि चलो ये इतनी हम लोग अल्कोहल बनाते हैं, अमेरिका में जिसकी बात कर रहा हूँ, वहाँ पे बहुत सारे विस्की वगैरह बनाते थे, वही चीज़ है ये, थोड़ा सा उसका प्रोसेस फ़र्क है, वो फिर पीने के लिए बनाते हैं ये मेथनॉल दूसरे वक्त के लिए, लेकिन प्रोसेस तकरीबन वही है। तो वो वो उन्होंने कहा कि उसमें से निकाल के इसमें डाल देते हैं तो शायद इससे हमें एक इकोनॉमिक फ़ायदा हो। तो पच्चीस फ़ीसद तक के बाय वॉल्यूम कुछ जगहों पे, ज़्यादातर पाँच से दस फ़ीसद, उससे ज़्यादा नहीं देते। फिर उसकी उसकी वजह है कि इसकी एनर्जी वैल्यू भी कम होती है, पेट्रोल से कम होती है। इसका मतलब ये कि आप उसको ज़्यादा ज़्यादा डालना पड़ेगा, तो तो इस वजह से वो एक लिमिट है जितनी उसमें डाल सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं डाल सकते। तो एक इसमें आसानी ये हुई थी कन्वर्जन में कि पहले कि एकदम से उन्होंने मेथनॉल बनाना क्यों शुरू किया और डालना क्यों शुरू किया, क्योंकि ये प्रोसेस जो था वो पहले से इस्टेब्लिश था। अमेरिका में नहीं बल्कि पाकिस्तान में भी, बल्कि हर जगह दुनिया भर में अल्कोहल बनाना, अभी भी पाकिस्तान में नेट, नेट, डीनेचराइज अल्कोहल तो बनता ही है ना पाकिस्तान में, लेकिन बहुत कम बनता है, नाइन्टी थाउजेंड गैलन्स के हिसाब से बनता है पाकिस्तान में, तो वो इतना ज़्यादा नहीं है। लेकिन उसको फिर उसकी वो है मेडिकल यूजेस भी हैं, अल्कोहल जो लगाते हैं चोटों वोटों को साफ़ करने के लिए, वो यहाँ लोकली वही बन, बनाया जाता है। तो वो ऐसे प्लांट पहले से मौजूद थे, उन्होंने कहा अच्छा चलो इसको इसमें से निकाल के उसमें डाल देते हैं, तो वो बहुत आसानी से कन्वर्जन हो गया प्योर पेट्रोल से मेथनॉल तक के, Gasohol तक के, गैस और अल्कोहल, गैस और अल्कोहल को मिला लें, गैस का मतलब गैसोलीन, पेट्रोल, पेट्रोल और अल्कोहल को मिला लेंगे तो उसको फिर Gasohol कहते हैं। अब ये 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 चीज़ें, ये सारी सोर्सेज हैं कि Gasohol के सोर्सेज कहाँ से आती हैं। अब लेफ़्ट साइड पे देखें आप, वो कुछ गन्ना टाइप के, राइट साइड पे टॉप पे देखें वो भी गन्ना है बिल्कुल, और मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें हैं, कॉर्न है, और गन्ना और कॉर्न जो है काफ़ी यूज़फुल है इस काम के लिए। लेकिन मसला क्या है कि अगर गैसोलीन बनाएं या उसको खाएं, तो दोनों में जब टक्कर शुरू हो जाती है ना, तो फिर वो खाने वाले जो है ना वो डोमिनेट कर जाते हैं, तो फिर वो गैसोलीन वाली बात कम रह जाती है। तो लोअर डाउन नीचे जो सबसे पुरानी वो सबसे जो नीचे तस्वीर है उसमें कह, उसको कहते हैं स्विच ग्रास, उसकी खाने की कोई वैल्यू नहीं होती, तो उसको काट के सिर्फ उससे यही Gasohol ही बना सकते हैं और कुछ नहीं बना सकते। अब इसके भी बड़ी बड़ी कहानियाँ हैं। वो जैसे जो गन्ना है, गन्ने से काट के उसका अरक निकालें, उसको फर्मेंट करें, उसको अल्कोहल बनाएं, डिस्टिल करके आप सीधा सीधा अल्कोहल बन गया, उसकी एस्टेरिफिकेशन हो गई तो वो उससे आपके गैसोलीन बन गई।
तो वो आ, बहुत सारे मुल्क हैं, जैसे ब्राज़ील का मैंने किस्सा पहले सुनाया था, वहाँ पे ब्राज़ील में अस्सी फ़ीसद जो उनका फ्यूल था वो इसी से आता था। अभी भी काफ़ी उनकी बड़ी इंडस्ट्री है, लेकिन सारी डाइवर्ट हो रही है एफर्ट, उनको अब तेल मिल गया है समंदर के अंदर, तो उन्होंने इसको छोड़ के फिर वो तेल निकालना शुरू कर दिया। वो बहुत आसान है, इसको कौन इतना अल्कोहल बनाए, फिर ये करे फिर वो करे, सीधा सीधा तेल निकालो और डिस्टिल करो बेचें। तो वो उन्होंने वो शुरू कर दिया है। कॉर्न जो है उसमें भी दुनिया भर की जितनी भी ग़िज़ा में कॉर्न का इस्तेमाल होता है, और कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसमें कॉर्न का इस्तेमाल इतने, जिसमें किसी वेजिटेबल का, हर चीज़ में कॉर्न, कॉर्न जूस ले लें, कॉर्न ऑयल ले लें, कॉर्न शुगर ले लें, ये सारी चीज़ें सारी चीज़ें कॉर्न से आती हैं, मकई से आती हैं। तो वो अब वो खाने पीने की ज़रूरियात इतनी ज़्यादा होती है कि उसका प्रेशर हमेशा कॉर्न पे रहता है। इस वजह से कॉर्न से उन्होंने शुरू तो किया था कि किसी तरह इससे डीजल बनाए, लेकिन फिर वो इतना कंपटीशन इतना ज़्यादा हो गया कि उन्होंने छोड़ दिया। तो अब वो कुछ चीज़ें ऐसी हैं, चुकंदर है, चुकंदर से भी बहुत बनती हैं। अब यहाँ पे शुगर मिल्स हैं पाकिस्तान में जो सिर्फ चुकंदर से चलती हैं, तो उसका भी कंपटीशन फिर खाने पीने की अशिया से थोड़ा सा शुरू हो जाता है। तो ये प्रोसेस है बायोफ्यूल बनाने का। उल्टे हाथ पे देखें तो ऊपर जो चीज़ें हैं ना, वो जैसे वेजिटेबल वगैरह जो चीज़ें हैं, जो लाइट समझ लें कि जिससे शुगर्स निकलती हैं, वो जूस जो उनका निकालें ना, वो उसको अगर फर्मेंट करें तो डायरेक्ट अल्कोहल बन जाता है। कोई भी चीज़ फर्मेंट करें तो इस तरह अल्कोहल बन जाती है। जैसे कार्बोहाइड्रेट मैंने बताया था पहले, वो अल्कोहल बन गया। अब अल्कोहल से एक प्रोसेस होता है एस्टरिफिकेशन, उससे आप वो बड़े आसानी से मेथनॉल बन सकता है, उसको गैस उसमें गैसोलीन में डालें तो वो गैस Gasohol बन जाता है। तो वो लाइट डिस्टिलेट है, वो हल्का वाला जो चीज़ होती है ना, गैसोलीन बन सकता है। अगर डीजल वीज़ल वाली बात है ना, तो फिर थोड़ा सा हैवी ऑयल आते हैं, जैसे सनफ्लावर है, इस तरह की चीज़ें, स्विच ग्रास की बात की थी, वो चीज़ें, बाकी चीज़ें वो थोड़ी सी हैवी होती है ना, उसका जो तेल निकाले ना, इनसे तेल निकलता है, ऊपर वालों से जूस निकलता है, उसको अल्कोहल बनाते हैं, नीचे वालों से तेल निकलता है, फिर उसकी एस्टरिफिकेशन होती है और फिर उससे या तो बायो डीजल बन जाएगा या बायो फ्यूल बन जाएगा, जिसको उसमें आप मिला लें। तो वो दो चीज़ें, तो दो मुख्तलिफ़ किस्म की वो प्रोसेसेस होते हैं। यही जितने अब अब मैं अगले एक और मॉड्यूल में बताऊंगा कि एलजी से कैसे बनता है, काई जो होती है उससे कैसे बनता है। ये प्रोसेस वही होगा जो आप अभी देख रहे हैं, क्योंकि सारी वो जो निकालना, उससे अल्कोहल बनाना या तेल निकालना, उससे एस्टरिफिकेशन करना, प्रोसेस एग्जैक्टली वही होगा, लेकिन उसकी प्रोडक्ट जो है, उसका सोर्स जो है वो थोड़ा सा मुख्तलिफ हो जाएगा। प्रोसेस और प्रोडक्ट जो इवेंचुअली वही होगा। तो ये दो चीज़ों मिला के या आप वो बना लें, गैसोलीन बना लें या बायोडीज़ल बना लें।